हेलो फ्रेंट्स आपका एट्रेक्टिव क्रोचेटेंड नीडर के रिएसने स्वागत है आज मैं आपको यह डिजाइन का तोरण पट्टी के साथ लगा हुआ फ्लावर कैसे स्टीच किया गया है उसके बारे में बताने जा रहे हैं यहाँ पे मैंने इसका तोरण पट्टी और साथ में यह फ्लावर का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है आप उसकी मदद से यह फ्लावर और यह तोरण पट्टी को बना ले इस वीडियो पे मैं इसे स्टीच करने बताने जा रहे हैं तो आईए इसे ज स्टावर तैयर करने के बाद यह देखेंगे हैं सबसे पहले तो हम एक बिना इस इस स्टाट करेंगे नीचे तरफ से जैसा कि इस दिखाया गया है नीचे से स्टाटिंग है उस्टर से तो इसे बनाने के लिए यहां देखेंगे यह सेंटर सेंटर के जस्ट बगल वाले हु एक हूप बनाएंगे पहले और इस हूप को इस तरह से निकाल लेंगे और फिर इस तरह से निकाला निकालने के साथ पर अब इस पर हमें चैन बन लेने हैं और यहां देखेंगे यह वाला जो दो चैन का जो यह बना हुआ है old उससे निकालेंगे और इस पर हाप ट्रिपल क्रौश या दो फंदे को रखेंगे अगें टूटाइम लपटेंगे और फिर इस तरह से 123 का चैनल रखेंगे नेक्स्ट पे 123 यहां से फोर हो गया अब इसे हम बंद करने के बाद अब यहां पे 123 चैनल लेंगे और दो बार लपेटेंगे और फिर यह सेंटर यहां देखेंगे तहां से की अऎसी नहीं डालने हैं हमें ऐसे बीच से टालने से मकाब ऌशिए और फिर हां इस थो बनाया और इस बार हमें तीन शारा एक भर करने के बार वां टू तहीं और customers कि यह बीचवा सेंटर से हль करनेंगे और इस्था से दो फंदे इस cheating ऐस तरह से हम यहाँ पे 1000 त्री थी बना लिया अब इस पेम नेक्स्ट फ्लावर को धिश्क करेंगे नेक्स्ट फ्लावर को स्टिज करने लिए यह जो लीफ है ना यह दो दो लीफ का यहां देखेंगी यह संटर है यहां पर इस तरह से जब सिंगल क्रोश या बनाकि दुसरे वाल में जाते है तो यह वाला इस तरह का हमें चैन घृड़ा अब इसे ऐसे रखेंगे और इस तरह से हमें यहां पे स्लिप स्टिच करने है देखिए इसे मैंने ऐसे डाला है और इससे यहां देखेंगे इस फंदे को इससे निकाला अनिकालने के साथ में सेसी स्लिप स्टिच करना है इस तर ते ठीए यह स्लिप स्टिच हो गया और इस लिए और को ना अंदर की और ले जाएं कि इस तरद पीछे की और रही ऊपिर इसे पालड भी सकते हैं और फिर इस पे हम 1 2 3 4 5 6 7 8 8 10 बनाएंगे 8 10 बनाने के बाद यहां देखें लिफ का इहां है जोइंट हुआ है उसके ठीक उपर यह टीप पर यहां पर इसके चस्ट यह वगल वाले हुप यहां भी देखेंगे इसके दो चैन का बना हुआ है हम बढ़ें आरके हमें सिंगल प्रॉशे बनाने हैं इसतर से दिखिए इस तरह से गया है इस तो अंटर पर यह टीफ है टीफ क्यों बगल वाले बाग पर यानि बगल वाले दो चैन का जो बना है उस पर हमने बनाया अगे यहां पर वान टू थ्री और दो बर लपिटिंग और फिर नेक्स्ट नेक्स्ट जो चैन है ना लूब बाले चैन जब आप फ्लावर को बनाएंगे ना तो उसमें आपको समझने आ जाएगा यह बना जाएगा फिर तीन बार लिया और फिर चार वार इस तरह से फर्स्ट में चार बार बनाएंगे और इसे बंद कर लेंगे एगें वान टू थ्री और सेम प्रोसेस दूर आएंगे बीच से दूसरी नंबर जो नोट है उससे हम निकालेंगे और ट्रिपल का तीन हाप को लेकर इसे कंप्लेट करें एगें वान टू थ्री दोबर लपेटा तेर इस तरह एगें वान टू थ्री इस तरह से फिर हम रिपीट करते हुए ज्वाइन कर लें है जैसा कि मैंने यहां पर जैसा कि मैंने यहां पर वान नेक्स्ट टू थ्री अब इसमें हमें फोर फ्लावर लगाना है फ्लावर लगा लेती है फिर आगे का प्रोसेस बताती है अगे अगे प्रोसेस से फील हमें यहां पर इस तरह से स्लिप करने है वाद वान टू थ्री और फाइव आदे गैए और फिर इस फ्लावर को फट देंगे और इस से इंटर से लाएंगे और फिर इसका सेंटर एए है बल्ब इसके बल्ब के जेस्ट बगल में उपर से डालेंगे उपर से सिंगल क्रॉश्य बनाएंगे वान टू थ्री फोर एगें नेक्स्ट वाले हॉल पर है वान टू है वान टू थ्री हो गया है जैसा कि इसमें पूर बनाने है को बना है सारे को बन टू थ्री नेक्स्ट वान टाइम एंद टू ताइम और टू ताइम वान टू थ्री नेक्स्ट fundש कि цен이고 Черफ टौ इस तरह से यहां पर किन फ्लावर ढूर रगा लेती हैं इस तरह से हमने में चार फ्लावर को एड़ कर लिया है अब में कर तिछ कर रहे हैं यह देखिया TU यह इस तरह सुझागा और यहां भी हमें 123 नलिया है अब से स्टीश करना बहुत यहां आप इसे कट करने है तो यहां कि ज़ी से सेंटर के लिए तरशने के क्लush चुल और के पास लिए अब अब देखेंगे इसको यह जो हमने टेंचेन का बनाया है टेंचेन के यह फाइव वले फाइव वले फाइव वले भाग पे इस तरह से स्लिप कर देंगे और इसे कट कर लेंगे कि यह हमारा वह जुआइंट हो गया है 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 इस तरह से कट करके से खीच लेंगे और इस दहागे को में पीछे तरफ से आहिए इस तरह से अच्छी तरह से नीकाल देंगे तक कि यह खुले नहीं और ज्यादा बड़ा कूल रहा तक तो इस तरह से हमने देखेंगे इस तरह से हमने यह एक पार्ट त्यार कर लिया अभी ए नेक्सट प्रोसेस यानि यहां 1,2 बनाने हैं त्री फोर फाइब जितने लंबे रहेंगे ये पट्टी उतने ही फुलों की लंबाई हमारी बढ़ेगी और इस तरह से दूसरे पार्ट को भी बना कर तोरण पट्टी की साथ फ्लावर ट्यार कर लेंगे यह यह वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें सेयर करें क मेंट कुछ और स्बस्राइब नजयों तैनक य।